नमस्कार, आप सबका Advocate Kapish Srivastava के साथ आज की चर्चा में स्वागत है। पिछले कुछ समय से हम लोग U.P Revenue Code 2006 का अध्ययन कर रहे थे। उसी के क्रम में आज का जो विषय है Exchange या विनिमय का विषय है। तो Exchange जैसे कि आप साधारण रूप से समझते हैं कि Exchange मतलब किसी एक वस्तु से किसी दूसरे वस्तु को बदल लेना। तो Exchange अगर हम रेवेन्यू कोड के अंतर्गत देखेंगे तो यहाँ पे Exchange का जो सब्जेक्ट मैटर है निश्चित रूप से land है। तो एक ज़मीन के बदले में, अ, को बदल कर दूसरी ज़मीन को लेना Exchange के अंतर्गत आता है। Exchange को यहाँ पे परिभाषित नहीं किया गया है, लेकिन उसकी प्रक्रिया क्या होगी ये धारा 101 राजस्व संहिता में बताया गया है। इसी तरह का प्रोविज़न UP Z and L R Act की धारा 161 में था, जो एक्ट अब डिलीट कर दिया गया और उसका नया रूप जो है राजस्व संहिता 2006 है। तो साथ ही साथ हम कंपैरेटिवली इसको देखते भी रहेंगे कि क्या, अ, चेंजेस किए गए और क्या इम्प्रूवमेंट किया गया U.P Revenue Code में, जो कि किस तरह से UP Z and L R Act से अलग है। तो सबसे पहले तो ये बात हो गई कि ये धारा 101 U.P Revenue Code में है और इसके पूर्व में ये धारा 161 में दिया गया था। जहां धारा, अ, 101 में आप देखेंगे कि इसमें, अ, कहा गया है कि एसडीओ से आपको प्रायर परमिशन लेनी पड़ेगी इस तरह की किसी Exchange को कराने के लिए, और ये प्रायर परमिशन जो होगी इन राइटिंग होगी, यानी कि लिखित में पूर्व अनुमति आपको उप जिलाधिकारी से ऐसे Exchange के लिए लेना पड़ेगा। तो इसके पहले जो एक्ट थी उसमें वो, अ, शब्द यूज़ किया गया था असिस्टेंट कलेक्टर। तो दोनों ही बराबर ही हैं हायरार्की में, एसडीओ और असिस्टेंट कलेक्टर। तो अब जो है आपको एसडीओ से, उप जिलाधिकारी से प्रायर परमिशन इन राइटिंग लेना है किसी भी तरह के Exchange के लिए। ये Exchange किस तरह की भूमि का हो सकता है ये भी, अ, सेक्शन 101 में दिया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि किसी भी अन्य भूमिधर की भूमि से आप Exchange कर सकते हैं या किसी ऐसी भूमि से Exchange कर सकते हैं जिसे स्टेट गवर्नमेंट ने इंट्रस्ट किया है किसी ग्राम पंचायत या किसी अन्य अथॉरिटी को सेक्शन 59 में। तो सेक्शन 59 में स्टेट गवर्नमेंट को ये पावर है कि जो पब्लिक, अ, यूटिलिटी की land है, चाहे पास्चर है, चरागाह है, अ, कब्रिस्तान है या खेल का मैदान है, तो ऐसे land को स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो ग्राम पंचायत को दे सकती है पब्लिक पर्पज़ के लिए। तो ऐसी लैंड जो ग्राम पंचायत में वेस्ट कर रही है under section 59 of the UP revenue code, वो भी सब्जेक्ट मैटर हो सकती है Exchange का। तो दोनों तरह की भूमियाँ, चाहे वो किसी पार्टिकुलर व्यक्ति की भूमिधरी राइट का कोई ज़मीन हो या कोई ग्राम पंचायत की ज़मीन हो, इन दोनों ही ज़मीनों का Exchange किया जा सकता है किसी अन्य भूमिधर की ज़मीन से। तो आप देखेंगे कि section 101 sub clause 2 में वो ग्राउंड्स दिए हैं जिन ग्राउंड्स के आधार पे कोई एसडीओ ऐसे परमिशन को देने से मना कर सकता है, क्योंकि आपको प्रायर परमिशन लेना है। तो अगर आप इस तरह से ओल्ड एक्ट को देखें तो ओल्ड एक्ट में ये स्पेसिफिकली प्रोविजंस दिए नहीं हुए हैं कि किन आधारों पे कॉम्पिटेंट अथॉरिटी परमिशन देने से मना कर सकता है, लेकिन section 101 में इसको ज़्यादा स्पष्ट करते हुए वो आधार दे दिए गए हैं जिनके आधार पे एसडीओ परमिशन देने से मना कर सकता है। तो यही इन्हीं आधारों को आपको भी ध्यान में रखना पड़ेगा यदि आप कोई परमिशन लेने जा रहे हैं। तो section 101 sub clause 2 बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। सबसे पहले तो ये कहता है कि अगर कोई ऐसा Exchange हो रहा है तो वो कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग के लिए बेहतर होना चाहिए, यानी कि जो जमावट हो रही है होल्डिंग्स की, जो भूमियां हैं वो उसके कारण स्कैटर्ड नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब यह है कि आप बहुत दूर की ज़मीन से कोई Exchange नहीं कराएंगे या आपके Exchange के कारण जो कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग है उस पर कोई एडवर्स इफेक्ट नहीं पड़ रहा हो। और साथ ही साथ कन्वीनियंस इन कल्टीवेशन का भी ध्यान दिया जाएगा कि खेती में कोई असुविधा इस तरह के Exchange से नहीं होना चाहिए। तो अगर कोई ऐसा फैक्टर एसडीओ के समक्ष आता है जिससे कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग में कोई समस्या आ रही है या कन्वीनियंस ऑफ एग्रीकल्चर में कोई समस्या आ रही है, तो वो परमिशन देने से मना कर सकता है। दूसरी बात यह है कि आपको SDO valuation of the land भी देखेगा, यानी कि जो Exchange होने वाली लैंड्स हैं उनमें अगर वैल्यूएशन का डिफरेंस 10% से ज़्यादा हो रहा है तो भी एसडीओ मना कर सकता है। मतलब कि समान वैल्यूएशन वाली भूमि ही Exchange की जाएंगी, अगर कोई डिफरेंस है भी तो वो 10% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तीसरी बात ये कही गई कि जो एरिया ऑफ the land है वो भी लगभग बराना बराबर होना चाहिए, और अगर कोई डिफरेंस है तो वो 25% से ज़्यादा नहीं हो सकता है, यानी कि लगभग बराबर लैंड ही Exchange में की जाएगी और अगर कोई डिफरेंस होगा तो वो मैक्सिमम 25% तक हो सकता है। चौथी बात ये कही गई कि ग्राम पंचायत की ऐसी भूमि जो प्लान्ड यूज़ के लिए रिज़र्व है, उसको Exchange में नहीं बदला जाएगा। यानी कि किसी खास प्रयोजन से अगर किसी भूमि को रिज़र्व किया गया है और वो ग्राम पंचायत की भूमि है तो उसको Exchange में नहीं बदला जाएगा। उसके बाद पांचवा जो बिंदु है उसमें ये कहा गया कि एडजेसेंट लैंड का ही Exchange होगा, यानी एसडीओ ये ध्यान में रखेगा कि बहुत दूर की लैंड का कोई Exchange नहीं होगा, कम से कम एक ही तहसील में दोनों लैंड्स का आना आवश्यक है और अगर ऐसा नहीं है तब एसडीओ परमिशन देने से मना कर सकता है। उसके बाद section 101 sub clause 3 ये कहता है कि अनडिवाइडेड शेयर का Exchange नहीं हो सकता है। अनडिवाइडेड शेयर का मतलब है कि यदि एक प्लॉट मान लीजिए ए प्लॉट है और उसमें दो को शेयरर हैं तो उनका share one by two one by two होगा, लेकिन ये शेयर डिटरमाइंड नहीं होता है कि उस पर्टिकुलर प्लॉट ए में कौन सा हिस्सा एक का है और कौन सा हिस्सा दूसरा, दूसरे का है, तो ऐसी स्थिति में Exchange नहीं होगा, लेकिन बिटवीन the को शेयरर्स ऐसा Exchange हो सकता है। ये section 101 sub clause 3 में कहा गया है। उसके बाद section 101 sub clause 4 में, जैसा कि ओल्ड एक्ट में ये सारी चीज़ें नहीं हैं, जो और क्लैरिफाई करता है कि रजिस्ट्रेशन एक्ट इस पे एप्लीकेबल नहीं होगा, यानी कि अगर एक बार Exchange आप करा लेते हैं अपनी भूमि का, तो जिसके भी फेवर में वो Exchange किया जा रहा है वो उसका रिकॉर्डेड टेन्योर होल्डर हो जाएगा और उसका खतौनी में नाम आएगा। इसके लिए रजिस्ट्रेशन की कोई प्रक्रिया फिर से कराने की आवश्यकता नहीं होगी। तो रजिस्ट्रेशन एक्ट इस धारा में एप्लीकेबल नहीं होगा। उसके बाद section 102 धारा 102 राजस्व संहिता की ये बताती है कि ऐसे Exchange का कॉन्सिक्वेंस या परिणाम क्या होगा। तो ऐसे Exchange के बाद जिसके भी पक्ष में ऐसा Exchange किया गया है उसको वही राइट मिलेंगे जो उसको प्रायर लैंड पे थे, यानी पूर्व की भूमि पे जो भी अधिकार उसको थे वो उसके इंटैक्ट रहेंगे और उन्हीं अधिकारों का इंजॉयमेंट वो नई ज़मीन पे भी कर सकता है। तो right of the party nature जो है, right of the parties will be same. दूसरी बात यह है कि ये एसडीओ की ड्यूटी होगी कि इस तरह के Exchange के बाद वो खतौनी में अकॉर्डिंगली करेक्शन करे, यानी कि जिसके भी नाम आ रहा है नया लैंड, ये सारी चीज़ें रेवेन्यू रिकॉर्ड्स में भी ऑटोमेटिकली दर्ज होंगी और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी एसडीओ की होगी कि वो ऐसी एंट्री करे। उसके बाद जो land रेवेन्यू पे करता है व्यक्ति वो इस Exchange से प्रभावित नहीं होगा, उसको एज it is वही land रेवेन्यू पे करना होगा।
तो इस तरह के जो भी प्रावधान है जहाँ पे प्रोसीजरल आप कह सकते हैं कि आप कोई एप्लीकेशन किसी कॉम्पिटेंट रेवेन्यू अथॉरिटीज़ को दे रहे हैं और कोई चीज़ आप प्राप्त कर रहे हैं, जैसे Exchange में कोई लैंड प्राप्त कर रहे हैं, तो ऐसी प्रोसीजर को समझने के लिए ये ज़रूरी है कि आप रूल्स को भी ध्यान में देखें। तो इसमें U P revenue code rules 2016 जो है 2016 में इससे संबंधित रूल्स बनाए गए और इनके जो रूल्स हैं रेलेवेंट वो हैं सेक्शन रूल 100 और रूल 101। तो रूल 100 और 101 को हमें देखना होगा। तो जब आप rule 100 of the UP revenue code rules 2016 देखेंगे तो ये पाएंगे कि जैसे आपको आप जिस लैंड को आपको Exchange में देना है तो उसके बारे में पूरा डिटेल आपको देना होगा, आपको अपने भूमिधरी राइट्स के बारे में बताना होगा, आपको सर्टिफाइड कॉपी ऑफ द खतौनी साथ में लगानी होगी, आपको ये पर्पस बताना पड़ेगा कि क्यों आप लैंड को Exchange में कर रहे हैं, अपने लैंड का लोकेशन बताना होगा, एरिया बताना होगा, क्योंकि ये सारे फैक्टर एसडीओ कंसीडर करता है किसी भी Exchange को परमिशन देने के लिए। उसको लोकेशन भी देखना है कि वो एडजेसेंट है, दूसरा उसको एरिया भी देखना है कि 25% से ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए, उसको वैल्यूएशन भी देखना है कि 10% से ज़्यादा वैल्यूएशन में डिफरेंस नहीं होना चाहिए। तो इन सब फैक्टर्स को क्योंकि उसे कंसीडर करना है तो ये डिक्लेरेशन में आप अपनी एप्लीकेशन में साथ में देंगे। और साथ ही साथ रूल 101 ये कहता है कि अगर ऐसी कोई लैंड ग्राम पंचायत की है तो वो रिजर्व फॉर प्लान्ड डेवलपमेंट है या नहीं, मतलब वो ऐसी ज़मीन तो नहीं है जो स-, किसी प्लानिंग के तहत संरक्षित की गई है, तो इसका डिक्लेरेशन आपको देना पड़ेगा। तो इन डिक्लेरेशन या डिटेल्स का मतलब यही है कि जब आपको प्रायर परमिशन एसडीएम से लेनी है तो इन चीज़ों को जब ये सारे फैक्ट उसके सामने उपलब्ध रहते हैं तो उनको अप्रिसिएट करके आपको परमिशन Exchange की दे सकता है। तो ये आज की प्रक्रिया रही Exchange की, जो धारा 101 राजस्व संहिता में और धारा 161 उत्तर प्रदेश, अ, UP Z A L R act में था, जो ओल्ड एक्ट था। तो इस तरह से हमने Exchange के प्रोविज़न को देखा, जो U P Revenue Code का एक महत्वपूर्ण पोर्शन है, जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो हायर जुडिशियल सर्विसेज या सिविल जज जूनियर डिवीज़न के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उन लोगों के लिए भी महत्वपूर्ण है। तो आज की चर्चा यहीं तक। अगर आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली मुझे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये डिस्कशन, अ, मैं लगातार, अ, करता रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा। धन्यवाद, नमस्कार।